जय सनातन। बंधुओं, सनातन में नित्य नए त्योहार, नित्य नए पर्व आते रहते हैं, क्योंकि आस्था रहती है प्रभु के प्रति। गोपाष्टमी। गोपाष्टमी क्यों मनाई जाती है? गोपाष्टमी श्री कृष्ण की पौराणिक कथा और पूजा की विधि। आइए सुनते हैं। कार्तिक शुक्ल पक्ष अष्टमी तिथि को गोपाष्टमी के रूप में मनाया जाता है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने गोचारण लीला आरंभ की थी। कैसे करें गोपाष्टमी पूजन? इस दिन बछड़े सहित गाय का पूजन करने का विधान है। इस दिन प्रातः काल उठकर नित्य कर्म से निवृत्त होकर स्नान करते हैं। प्रातःकाल ही गौओं और उनके बछड़ों को भी स्नान कराया जाता है। गौ माता के अंगों में मेहंदी, रोली, हल्दी आदि के साथ थापे लगाए जाते हैं। गायों को सजाया जाता है। प्रातःकाल ही धूप, दीप, पुष्प, अक्षत, रोली, गुड़, जलेबी, वस्त्र और जल से गौ माता की पूजा की जाती है और आरती उतारी जाती है। पूजन के बाद गोग्रास निकाला जाता है। गौ माता की परिक्रमा की जाती है। परिक्रमा के बाद गौ माता के साथ कुछ दूर तक चला जाता है। भगवान श्री कृष्ण की गोचारण लीला की पौराणिक कथा अर्थात भगवान श्री कृष्ण ने गौ चराने का किस तरह से प्रारंभ किया था। भगवान ने जब छठे वर्ष की आयु में प्रवेश किया, तब एक दिन भगवान माता यशोदा से बोले, मैया अब हम बड़े हो गए। इस पर मैया यशोदा बोली, अच्छा लल्ला, अच्छा लल्ला, अब तुम बड़े हो गए तो बताओ अब क्या करें? भगवान ने कहा, अब हम बछड़े चराने नहीं जाएंगे, अब हम गाय चराने जाएंगे। भगवान श्री कृष्ण की ये बात सुनकर मैया ने कहा, ठीक है, बाबा से पूछ लेना। मैया कितना कहते ही झट से भगवान नंद बाबा से पूछने पहुंच गए। बाबा ने कहा, लाला अभी तुम बहुत छोटे हो, अभी तुम बछड़े ही चराओ। भगवान ने कहा, नहीं बाबा, अब हम बछड़े नहीं चराएंगे, हम बड़े हो गए हैं, गाय चराएंगे। भगवान कृष्ण की बात सुनकर बाबा ने कहा, पंडित जी को बुला लाओ, वे गोचारण का मुहूर्त देख कर के बता देंगे। बाबा की बात सुनकर भगवान झट से पंडित जी के पास पहुंची और बोले, पंडित जी आपको बाबा ने बुलाया है, गोचारण का मुहूर्त देखना है। पंडित जी आप आज ही का मुहूर्त बता देना, मैं आपको बहुत सारा माखन दूंगा। इतना सुनकर पंडित जी मुस्कुराए और पंडित जी नंद बाबा के पहुंच गए और बार बार पंचांग देखकर गणना करने लगे। तब नंद बाबा ने पूछा, पंडित जी क्या बात है, आप बार बार क्या गिन रहे हैं? पंडित जी बोले, क्या बताएं नंद बाबा, केवल आज ही का मुहूर्त निकल रहा है, इसके बाद तो एक वर्ष तक कोई मुहूर्त है ही नहीं। बस पंडित जी की इतनी बात सुनकर नंद बाबा ने भगवान को गोचारण की स्वीकृति प्रदान कर दी। वैसे भी सच ही तो है, भगवान जो समय कोई कार्य करें वही शुभ मुहूर्त बन जाता है। उसी दिन भगवान ने गोचारण प्रारंभ किया और वह शुभ तिथि थी कार्तिक मास में शुक्ल पक्ष अष्टमी। भगवान के गोचारण आरंभ करने के कारण ये तिथि गोपाष्टमी कहलाई। माता यशोदा ने माता यशोदा ने अपने लल्ला के श्रृंगार किया और जैसे ही पैरों में जूतियां पहनाने लगी तो लल्ला ने मना कर दिया और बोले, मैया यदि मेरी गायें जूतियां नहीं पहनती तो मैं कैसे पहन सकता हूँ? हाँ मैया, यदि पहना सकती हो तो उन सभी को भी जूतियां पहना दो। और भगवान जब तक वृंदावन में रहें, भगवान ने कभी पैरों में जूतियां नहीं पहनी। आगे आगे गाय और उनके पीछे पीछे बांसुरी बजाते भगवान, उनके पीछे बलराम और श्री कृष्ण के यश का गान करते हुए ग्वाल गोपाल इस प्रकार से विहार करते हुए भगवान से उस वन में प्रवेश किया। तब से भगवान की गोचारण लीला का आरंभ हुआ। जब भगवान श्री कृष्ण गोये चराते हुए वृंदावन जाते, तब उनके चरणों से वृंदावन की भूमि अत्यंत पावन हो जाती। वह वन गौओं के लिए हरी भरी घास से युक्त एवं रंग बिरंगी पुष्पों की खान बन गया था। जी हाँ सनातन प्रेमियों, तो ये थी गोपाष्टमी की कथा और किस तरह से भगवान श्री कृष्ण ने गोचारण प्रारंभ किया। जिस दिन गोचारण प्रारंभ किया उसी दिन गोपाष्टमी का पर्व प्रारंभ हुआ। ये गोपाष्टमी की कथा, पूजा विधि, ये सभी लेख हमने वेब दुनिया से लिया है। जी हाँ, इसमें हमने अपना स्वर देने का प्रयत्न किया है। हम हैं आपके Puran Mal Pareek जवान भाई। ऐसे नए नए लेख, नई नई जानकारियाँ देखने के लिए हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब। पसंद आए तो लाइक और शेयर भी करें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। गोपाष्टमी की आप सभी को हार्दिक बधाई एवं मंगलमय शुभकामना। जय सनातन।